आज हम बनाएँगे सूजी का खास्ता कचौरी, बहुत ही टेस्टी, चटपटा, क्रिस्पी, कुरकुरे। यहाँ का साउंड आप थोड़ा सा सुन सकते हैं, कितना ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को फ्रेंड विथ फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। एक ठो कचौरी हम आपको तोड़ करके भी दिखाते हैं। तो अंदर में जो आलू मसाला डाले हैं वो देख सकते हैं, कचौरी बहुत ही गर्म है अभी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो सूजी का खास्ता कचौरी बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी का डो लगा लेते हैं। तो कढ़ाई में हम दो कटोरी के करीब पानी डाले हैं और जिस कटोरी से हम पानी डाल रहे हैं उसी कटोरी से हम एक कटोरी पूरा भर के सूजी लेंगे। तो पानी हम गर्म होने के लिए गैस पे रख दिए हैं, पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम इसमें एक चम्मच के करीब नमक डाल देते हैं या आप स्वाद अनुसार भी नमक ले सकते हैं। और साथ में ही डाल देते हैं हम इसमें एक चम्मच के करीब तेल। तो इन सभी को मिला देते हैं एक बार अच्छे से और पानी को एक उबाल आने तक हम इसे गर्म होने देंगे अच्छे से। जैसे ही गर्म हो जाएँगे तो पानी उबलने लगेंगे। तो पानी जो है वो गर्म हो चुके हैं, उबलने लगे हैं, तब हम इसमें सूजी डाल देते हैं। तो आप बारीक वाली कोई भी सूजी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, आ, या सूजी अवेलेबल ना हो तो आप इस जगह में चावल का आटा भी ले सकते हैं इस रेसिपी में। तो इन्हें हम कंटिन्यू हाथ चलाते हुए डो के जैसे आटा लगा करके तैयार कर लेते हैं, सूजी का डो लगा लेते हैं। तो यहाँ पे आपको रुकना नहीं है, गैस का फ्लेम आप धीमी कर दीजिएगा और धीमी आंच पे यहाँ पे कंटिन्यू हाथ चलाते हुए इसका डो लगा लेना है आपको। तो बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और इस डो को लगाने में आपको वही तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा और डो लग के तैयार हो जाएगा। तो ये डो के फॉर्म में आ चुके हैं और इन्हें हमें पकाते हुए अभी तीन मिनट ही हुए हैं। तो अच्छे से इसे पका लीजिएगा और बहुत ही झटपट वाली रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो ये डो के जैसे पूरे अच्छे से बन चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और सूजी को साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो जब तक सूजी ठंडा होगा तब तक हम आलू का मसाला बना लेते हैं। तो सूजी को एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा इस तरीके से, दे सक देख सकते हैं बहुत ही कम मेहनत वाली सूजी का डो लग करके तैयार हो गया है। तो इन्हें हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। चलिए तो आलू का मसाला बना लेते हैं। तो आलू का मसाला बनाने के लिए हम यहाँ पे एक चम्मच के करीब सरसों का तेल लिए हैं और तेल गरम हो गया है तो उसमें डाल दी है एक छोटी चम्मच के करीब हम जीरा। तो इन्हें हम थोड़ा सा भून लेते हैं। अब हम डाल देते हैं एक महीन कटा हुआ प्याज। तो प्याज को आप जिस शेप में काटना चाहें उस शेप में आप काट सकते हैं। तो प्याज को हम डाल दिए हैं, इन्हें भून लेते हैं एक बार मिलाते हुए अच्छे से। अगर आप किसी भी कारण से प्याज लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो उसे आप स्किप कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम अब डाल देते हैं एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन कद्दूकस करके और साथ में ही हम तीखा के लिए इसमें हरी मिर्च डाल रहे हैं। तो मैं एक ही हरी मिर्च इसमें डाल रही हूँ। अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो दो से तीन ले सकते हैं। तो इन सभी को हम मिला दिए हैं और मिलाते हुए इन्हें भून भी लिए हैं, भून चुके हैं अच्छे से। तब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा गाजर और कैप्सिकम।
और ज़्यादा वेजिटेबल्स आप खाना पसंद करते हैं तो और भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इन सभी को मिलाते हुए हाई फ्लेम पे भून लिए हैं। थोड़ा सा कलर इसका भी चेंज हो गया है। तो इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और आधी छोटी चम्मच के करीब हम हल्दी का पाउडर डाले हैं। हम बहुत ही कम मसाला के साथ में इस मसाले को, आलू मसाला को बनाए हैं। अगर आप ज़्यादा मसाला खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डाल दिए हैं एक छोटी चम्मच गरम मसाला और आधी छोटी चम्मच के करीब हम लाल मिर्च पाउडर डाले हैं। तो इन सभी को दो से तीन मिनट के लिए ढक्कन बंद करके हम पकने देते हैं। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये मसाला जो है पक चुके हैं, तैयार हो चुके हैं। तो गाजर थोड़ा सा हार्ड रहता है तो गाजर को पकने के लिए हम कवर किए हैं यहाँ पे। और ऐसे भी महीन कट किए थे गाजर को तो पक चुके थे, लेकिन फिर भी हम सोचे थोड़ा सा कवर करके पका देंगे तो वेजिटेबल्स अच्छे से पके रहेंगे तो बच्चे लोग उसे निकाल के फेंकेंगे नहीं, खा लेंगे। अगर सब्जी सब में थोड़ा सा भी क्रंच रह जाएँगे तो ये लोग बीच बीच करके पूरा निकाल देंगे। तो इसीलिए हम गाजर को, कैप्सिकम को अच्छे से पका लिए हैं। अब हम इसमें डाल दिए हैं चार बॉयल्ड आलू जो कि हम कद्दूकस कर लिए हैं ताकि इसे हमें ज़्यादा ना मिलाना पड़े, बहुत ही जल्दी मिल जाएँगे मसाला के साथ में। तो इन्हें हम बहुत ही अच्छे तरह से मिला लिए हैं मसाला में आलू को। तब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया का पत्ता और धनिया का पत्ता डालने के बाद में भी इन्हें मिला देंगे एक बार अच्छे से और धनिया का पत्ता भी मिल चुके हैं। तब हम मसाला को साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो सूजी का जो डो बना के हम रखे थे उन्हें अब देख लेते हैं। तो सूजी का डो जो है ठंडा हो चुके हैं और अच्छे से ये सेट भी हो चुके हैं। तो सूजी को हम अच्छे से गूँथ लेते हैं एकदम चिकना, नरम, मुलायम, सॉफ्ट। तो अगर आपको लगे जो यहाँ पे सूजी थोड़ा सा हार्ड है तो इसमें आप एक दो चम्मच के करीब पानी डाल लीजिएगा और एकदम चिकना सा डो लगाइएगा, एकदम सॉफ्ट, मुलायम, ताकि खस्ता कचौड़ी जो बनाइएगा तो वो फटे नहीं कहीं से भी और बहुत ही आसानी से बन जाए। तो सूजी का डो जो है वो लग चुके हैं अच्छे से। तब इसमें से हम छोटे छोटे से लोई तोड़ लेते हैं और कचौड़ी बनाते हैं। तो आप यहाँ पे छोटे बड़े कचौड़ी जैसा आपको पसंद हो उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो हम ना ज़्यादा बड़ा और ना ज़्यादा छोटा मीडियम साइज़ का कचौड़ी बनाए हैं। तो इसे हम कटोरी के जैसे बना लेते हैं लोई को और इसमें आलू का मसाला जो बना के रखे हैं वो भी ठंडा हो चुके हैं अच्छे से। तो देख सकते हैं इस तरीके से आप कटोरी के जैसे पहले बना लीजिएगा और इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब आलू का मसाला भर दीजिएगा और इसे इस तरीके से आप समेटते हुए इसे बंद कर लीजिएगा। इस तरीके से बीच में आलू का मसाला उंगली की मदद से दबा दीजिएगा और इस तरीके से आपको अच्छे से बंद कर लेना है। तो एक ठो कचौड़ी जो है वो बन के तैयार हो चुके हैं।
तो एक कचौरी बन चुके हैं, सभी हम सेम तरीके से ही कचौरी बना लेते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और इतना स्वादिष्ट कचौरी बन करके तैयार होते हैं, जो हम क्या बताएँ, शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो सभी कचौरी को हम बना लिए हैं। तो इसे तलने के प्रोसेस में चलते हैं। तो कचौरी तलने के लिए हम यहाँ पे तेल गरम होने के लिए पहले से रख लिए हैं। तेल गरम हो चुके हैं अच्छे से। तो कचौरी को हम तेल में डाल देते हैं और कचौरी डालने के बाद में हम इसे हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक साइड चेंज करते हुए पकने देंगे एकदम क्रिस्पी होने तक। तो इस तरीके से आप इसे साइड चेंज कर दीजिएगा थोड़ा थोड़ा देर पे और दोनों ही साइड से आपको एकदम अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकने देना है। तो एक तरफ़ से ये थोड़ा सा सेक चुके हैं तो हम साइड चेंज कर देते हैं और पाँच से छः मिनट तक आप इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक साइड चेंज करते रहिएगा बीच बीच में और पकने दीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट खस्ता कचौरी बन के तैयार हो जाते हैं और आपको यकीन नहीं होगा जो कि ये सूजी से बना है, इतना क्रिस्पी रहते हैं। तो इन्हें हम साइड चेंज करते हुए तल लिए हैं कचौरी को अच्छे से, देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है। तो जो कचौरी और भी बचे हुए हैं उसे भी हम सेम तरीका से ही तल लेंगे कचौरी को। अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ गए हैं और रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को नीचे में लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो कचौरी को निकाल लेते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट कचौरी है, तो आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो भी खाएँगे तारीफ़ करते रह जाएँगे। इतना स्वादिष्ट क्रिस्पी कुरकुरे कचौरी बन करके तैयार होते हैं। सूजी से ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और बहुत ही कम तेल के साथ में बनता है। तो जैसे कि आपको पता है, सूजी का डो अगर इस तरीके से लगाइएगा तो तेल बहुत ही कम एब्जॉर्ब करते हैं। तो क्रिस्पी कितना है वही हम आपको यहाँ पे सुना रहे थे। और कचौरी फर्स्ट में भी हम एक ठो तोड़ के दिखाए हैं और अभी भी दिखा रहे हैं, तो देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये कचौरी का रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को फ्रेंड विद फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे।